कि नमस्कार साथियों स्वागत है आप सभी का फिर से हमारी इस नई योगा सिरीज के अंदर आज हम जो आसन आपको बताने जा रहे हुसका नाम है अर्द चक्रासन यानि कि आपको ऐसे बैकवर्ड करना होगा कि जहां पर आपकी जो बैक है वो पूरी तरह से ऐसे बैंड हो जाए और यह जो उसका नाम है अर्द चक्रासन यानिके हाफ विल यानिके जो पैया होता है उसका आधा आकर जैसा हमारी बोड़ी को ऐसे बनाना है तो यह मेंली आपको अच्छी तरह से हल्प करेगा सर्वेकल स्पॉंडिलाइट के लिए और आपकी लोर बैक को और ज्यादा हेल्दी करने के लिए आपकी फ्लक्सिबिलीटी तो मैं चाता हूँगे जरूर आसनिया प्रैक्टिस घर पे कीजिगा और उसको कैसे किया जाता है किस सरह से करना है कौन कर सकता है कौन नहीं कर सकता है वो करने से आपको क्या विशेस लाप मिलेंगे आपकी हल्ज के लिए उस सारी बाते हम यह आसन में डिटेल में आपके शरीर की स्थिति आधे चक्र जैसी यानि पहिये के समान बोलाकार में आ जाती है इस आसन को करने के लिए सबसे पहले सीधे खड़े हो जाएं और अपने दोनों हाथों से अपनी कमर को सहारा दी ध्यान रखें कि आपकी सभी उंगलियां जुड़ी हुई हों ताकि आपकी कमर को अच्छे से उसकी पकड मिल सके अब एक गहरी सांस लेते हुए धीरे धीरे अपने सर को पीछे की योड जुका हैं सर को इतना जुका हैं कि आपको आपकी गर्दन की मानस्पेशियों पर खिचाओ मैसूस हो सामान्य रूप से सांस लें और छोड़ें इस थित कि में 10 से 30 सेकेंड तक विश्राम करें अर्ध चक्रासन आपकी भीड को लचीला बनाता है मेरू तंत्रिकाओं यानि स्पाइनल नर्व्स को मजबूती प्रदान करता है ये आसन सांस लेने की ख्षमता को बहतर बनाता है और सर्वाइकल स्पॉंडिलाइडिस यानि गर्द आवीपी के रोगियों को सावधानी से जुकना चाहिए यदि आपको चक्कर आते हों तो कृपया यासन ना करें 10 से 30 सेकंड तक इस्थिति में रहने के बाद अब एक गहरी सांस भीतर लें और धीरे धीरे अपनी कमर को सहारा देते हुए अपनी रीड की हट्डी को वापस सीधा करें उसके बाद सर को सामान्य स्थिति में वापस लाते हुए धीरे धीरे सांस छोड़ें और विश्राम करें इस आशन को नियमित रूप से करने पर आप पीट और गर्दन दर्द जैसी परिशानियों से हमेशा के लिए चुटकारा पा सकते हैं तो दोस्तों आपने देखा कि यह आशन किस तरह से किया जाता है अगर आपको यह आशन अचला के तो प्लीज लाइक कीजिए और यह वीडियो को ज्यादा से ज्यादा से शेर कीजिए नीचे कमेंट में बताइए कि आपको किस तरह के और हेल्थ वीडियो देखने मेरी तर पुरन्थ ही आपने चैनल पर देख पाएं थेंक्यू वेरी माच